दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Dr. Vikas Sharma और आज चर्चा करते हैं कि होम्योपैथी किस तरह से आपके प्रोस्टेट enlargement को बहुत इफेक्टिवली ट्रीट कर सकती है, उसे नॉर्मल साइज में ला सकती है और आपको सर्जरी से बचा सकती है। दो मुख्य दवाओं के बारे में बात करेंगे कि वो कैसे आप अपनी दिनचर्या में ले सकते हैं और किस तरह से वो आपकी प्रोस्टेट enlargement को बहुत इफेक्टिवली ट्रीट कर सकती हैं, बिना किसी साइड इफेक्ट के आपको सर्जरी से बचा सकती हैं। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले शुरू करते हैं कि प्रोस्टेट enlargement क्या होता है। दोस्तों, प्रोस्टेट एक ऑर्गन है, एक ग्रंथि है जो कि वॉलनट यानी कि एक अखरोट और बड़े नींबू के साइज का होता है। ये हमारे ब्लैडर यानी कि पेशाब की थैली के निचले हिस्से के आसपास लिपटा हुआ होता है और हमारे स्पर्म्स को एक एसेंशियल न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करता है, एक फ्लूइड प्रोवाइड करता है, एक मीडियम प्रोवाइड करता है जिसके अंदर स्पर्म्स जो होते हैं वो ट्रांसपोर्ट होते हैं। दोस्तों, जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है वैसे वैसे प्रोस्टेट का साइज भी बढ़ना शुरू हो जाता है। एक नेचुरल फिनोमिना होता है, जैसे हमारे बाल सफ़ेद होते हैं उम्र के साथ, वैसे वैसे प्रोस्टेट का साइज भी बढ़ना शुरू हो जाता है। अबाउट 70-80% लोगों में प्रोस्टेट का जब बढ़ना होता है वो कोई इतने सिम्टम्स नहीं कॉज करता। ओनली 20-30% लोगों में देखा गया है कि वो एक सिम्टम कॉज करता है। दोस्तों, अगर प्रोस्टेट का बढ़ना एक नेचुरल फिनोमिना है तो हमें सिम्टम्स क्यों आ रहे हैं, इसे समझने के लिए हमें उसकी एनाटमी यानी कि उसका स्ट्रक्चर दोबारा से समझना पड़ेगा। दोस्तों, जैसे कि मैंने पहले बताया कि प्रोस्टेट का जो साइज़ होता है, एक नॉर्मल साइज़ जो होता है, एक बड़े नींबू या एक वॉलनट अखरोट के साइज़ का होता है और वो हमारे जो पेशाब की थैली होती है उसके आसपास लिपटा हुआ होता है। उसमें से जाती है हमारी पेशाब की नली जिसे हम यूरेथ्रा बोलते हैं। दोस्तों, जैसे जैसे प्रोस्टेट बढ़ता है, बहुत सारे अबाउट 60, 70, 80% केसेस में प्रोस्टेट बाहर की साइड को बढ़ता है, पर कुछ केसेस में प्रोस्टेट जो होता है वो अंदर को बढ़ना शुरू हो जाता है और हमारी पेशाब की नली को संकुचित करना शुरू कर देता है। दोस्तों, इसी के कारण होते हैं सारे प्रोस्टेट enlargement के सिम्टम्स, यानी कि पेशाब की जो डिफिकल्टी होती है वो सारी होती है कि प्रोस्टेट जो होता है वो हमारी जो पेशाब की नली उसके बीच में से जारी होती है उसको दबाना शुरू कर देता है। दोस्तों, प्रोस्टेट जो होता है वो हमारे यूरिनरी ब्लैडर के नीचे वाले हिस्से की आसपास लिपटा हुआ होता है और उसके बीच में से यूरेथ्रा जाता है जो कि पेशाब की नली होती है। दोस्तों, जो हमने पहले डिस्कस किया कि प्रोस्टेट जब बढ़ता है तो वो कई बारी साइड से बाहर को बढ़ता है या अगर अंदर को बढ़ता है तो वो हमारी जो यूरिन वाली पाइप होती है उसको संकुचित करता है यानी कि नैरो करता है और जिसके कारण सिम्टम्स आते हैं। दोस्तों, प्रोस्टेट जो होता है वो तीन हिस्सों में बना होता है, तीन उसके पार्ट्स होते हैं। दो होते हैं साइड वाले पार्ट जिसे हम लेटरल लोब्स बोलते हैं और एक होता है जो मीडियन यानी कि बीच वाला हिस्सा होता है उसको हम मीडियन लोब बोलते हैं। और दोस्तों, जब वो बढ़ता है तो वो ऊपर की तरफ बढ़ता है और जब वो ऊपर को बढ़ता है तो वो ब्लैडर की जो वॉल होती है, ब्लैडर यानी कि हमारे यूरिन वाली जो थैली है उसकी जो दीवार है उसको ऊपर को पुश करता है।
दोस्तों, जब मीडियन लोब इलाज होता है और वो पेशाब की थैली को ऊपर को पुश करता है तो वो दो तरीके से इफेक्ट करता है। पहला होता है कि जो ब्लैडर का सबसे सेंसिटिव एरिया होता है, जिसे हम ट्राइगॉन एरिया कहते हैं, जो ब्रेन को सिग्नल भेजता है पेशाब करने के लिए, ये सिग्नल भेजता है कि अब ब्लैडर के अंदर पेशाब भर गया है और उसको निकाला जाए, उसको यूरिनेशन की जाए। तो दोस्तों, जब वो एरिया इफेक्ट होता है तो ब्रेन को कॉन्स्टेंटली सिग्नल जाने शुरू हो जाते हैं कि पेशाब ब्लैडर के अंदर पड़ा है और पेशाब की डिज़ायर एक कॉन्स्टेंटली क्रिएट हो जाती है, जो कि प्रोस्टेट का एक बड़ा कॉमन सिम्टम होता है कि पेशेंट को लगता है पेशाब अभी है और मैं जाके करूँ। दूसरा पार्ट जो होता है कि जब मीडियन लोब बढ़ता है, पेशाब की थैली के अंदर को बढ़ता है, तो वो पेशाब की थैली के अंदर एक पाउच क्रिएट कर देता है, एक स्पेस क्रिएट कर देता है जहां पर पेशाब हमेशा इकट्ठा रहता है। उसके कारण भी एक कांस्टेंट डिज़ायर बनी रहती है पेशाब आने की। तो दोस्तों, जब हमारे लेटरल लोब्स प्रोस्टेट के बढ़ते हैं और बाहर को बढ़ते हैं तो सिम्टम नहीं आते, जब अंदर को बढ़ते हैं तो वो जो यूरिनरी पाइप है उसको दबाते हैं, जिसके कारण पेशाब रुकता है या रुक रुक के आता है या ड्रिबलिंग होती है, थोड़ा थोड़ा करके आता है। दोस्तों, जब जो मीडियन लोब है जब वो बढ़ता है तो वो ऊपर को बढ़ता है, पेशाब की थैली को पुश करता है, जिसके कारण हमें कांस्टेंट डिज़ायर रहती है पेशाब की, क्योंकि वो ट्राइगॉन एरिया को अफेक्ट करता है जो कि ब्रेन को कॉन्स्टेंटली सिग्नल भेजता है और एक पाउच क्रिएट कर देता है जिसमें हमेशा पेशाब भरा रहता है। तो दोस्तों, इस तरह से प्रोस्टेट हमारी बॉडी के अंदर सिम्टम्स क्रिएट करता है। दोस्तों, आप जानते हैं कि प्रोस्टेट enlargement किन में होती है। दोस्तों, क्योंकि प्रोस्टेट मेल्स का ऑर्गन होता है और सिर्फ मेल्स में पाया जाता है, तो मेल्स में, आदमियों में इसकी enlargement होती है। पैंतीस से चालीस साल के बाद देखा गया है तकरीबन हर एक में प्रोस्टेट का साइज़ बढ़ता है, किसी में कम बढ़ता है, किसी में ज़्यादा बढ़ता है। पर सिम्टम्स आने के लिए ज़रूरी नहीं होता कि सभी को सिम्टम्स आएँ। हमने देखा है, जैसे कि हमने पहले भी बात की कि 60, 70, 80 परसेंट लोगों को सिम्टम्स नहीं आते हैं, ओनली 20-30 परसेंट लोगों को ही सिम्टम्स आते हैं। दोस्तों, जेनेटिक्स भी इफेक्ट करती है। अगर आपके फादर को हिस्ट्री है, Grandfather को या अंकल्स को हिस्ट्री है प्रोस्टेट enlargement की और सिम्टम्स की, तो ये देखा गया है कि उन लोगों को प्रोस्टेट के जो enlargement के जो साइंस होते हैं, सिम्टम्स होते हैं, वो उन लोगों में कॉमन होते हैं जिनके जेनेटिक फैमिली हिस्ट्री है प्रोस्टेट enlargement की और उसके सिम्टम्स की। दोस्तों, साइंस एंड सिम्टम्स पे आते हैं प्रोस्टेट enlargement के, यानी कि गदूद के बढ़ने के, और जिसे हम मेडिकल लैंग्वेज में बीपीएच भी बोलते हैं, बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरट्रॉफी। दोस्तों, उसके मेन सिम्टम्स के ऊपर आते हैं और उसका मेन सिम्टम होता है फ्रीक्वेंसी ऑफ यूरिनेशन। मतलब कि अगर आपको पेशाब बार बार आ रहा है, थोड़ी थोड़ी देर के बाद आ रहा है और थोड़ा थोड़ा करके आ रहा है। दोस्तों, specially frequency of urination at night, मतलब कि अगर आपको रात को तीन चार पाँच बार ही उठना पड़ रहा है पेशाब करने के लिए, तो दोस्तों उसे एक मेन साइन माना जाता है प्रोस्टेट enlargement का। दोस्तों इसमें एक और चीज़ देखने वाली होती है कि कई बार ये जो सिम्टम होता है ये डायबिटीज़ का भी साइन होता है, तो आप अपनी ब्लड शुगर भी ज़रूर चेक करा लीजिएगा। दोस्तों सेकंड सिम्टम जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है वो है अर्जेंसी ऑफ यूरिनेशन, मतलब कि आपको एकदम जल्दी से भाग के जाना पड़ता है, ऐसे लगता है कि बीच में निकल जाएगा पेशाब, और कुछ केसेस में मैंने देखा है कि निकल भी जाता है पेशाब। सो दोस्तों अर्जेंसी एक बड़ा इंपॉर्टेंट साइन होता है यूरिनेशन का। थर्ड इंपॉर्टेंट साइन है ड्रिबलिंग ऑफ यूरिनेशन। ड्रिबलिंग हम बोलते हैं कि जब आपने पेशाब खत्म किया तो उसके बाद भी बूंद बूंद करके आता रहता है, तो दोस्तों इसे हम ड्रिबलिंग ऑफ यूरिनेशन बोलते हैं और ये एक इंपॉर्टेंट साइन होता है। फोर्थ सिम्टम जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है वो है डिफिकल्टी इन स्टार्टिंग यूरिनेशन, कि पेशेंट को कई बारी दो दो तीन तीन मिनट खड़े होना पड़ता है पॉट के ऊपर अपनी पेशाब की धार शुरू करने में, तो ये एक इंपॉर्टेंट साइन होता है, इंपॉर्टेंट सिम्टम होता है प्रोस्टेटिक enlargement का। कमज़ोर धार होना जिसे हम वीक स्ट्रीम बोलते हैं वो भी एक इंपॉर्टेंट साइन होता है। आ, दोस्तों वीक स्ट्रीम का मतलब होता है कि जब आप पेशाब कर रहे हैं तो वो पॉट के अंदर डायरेक्टली नहीं, यूजुअली जो होती है हमारी धार वो ऐसे प्रोजेक्टाइल जाती है, बट जैसे जैसे प्रोस्टेट enlargement होती है और उसके कारण हमारी स्ट्रीम इफेक्ट होती है तो वो डायरेक्टली ऐसे कपड़ों के ऊपर गिरती है, तो दोस्तों उसे हम वीक स्ट्रीम बोलते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट साइन होता है प्रोस्टेटिक enlargement का। आ, दोस्तों फिफ्थ साइन जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट साइन होता है वो होता है कि पेशेंट को लगता है कि उसके हमेशा एक पेशाब भरा हुआ है थैली के अंदर और वो पूरी तरह क्लियर नहीं हो रहा। दोस्तों ये एक इंपॉर्टेंट साइन होता है, इंपॉर्टेंट सिम्टम होता है और ये कई बारी ट्रू साइन एंड सिम्टम भी होता है कि पेशेंट के ब्लैडर के अंदर, जैसे कि हमने डिस्क्राइब किया, अगर आपका जो यूरेथ्रा है वो दब जाए या प्रोस्टेट के कारण अगर ब्लैडर के अंदर एक पाउच बन जाता है जिसके अंदर हमेशा एक यूरिन रहता है, तो दोस्तों इसके कारण पेशेंट को ये फीलिंग रहती है कि उसका पेशाब अच्छे से कंप्लीटली इवैक्यूएट नहीं हुआ, ब्लैडर खाली नहीं हुआ और उसको अभी और जाना है। तो दोस्तों ये थे main signs and symptom prostatic enlargement के। और आगे चर्चा करते हैं कि अगर आपको ये साइंस हैं तो आपको क्या करना चाहिए, कौन से टेस्ट करवाने चाहिए। दोस्तों सिंपल और बेस्ट मेथड प्रोस्टेट की enlargement को देखने के लिए होता है कि अगर हम उसका प्रोस्टेट का अल्ट्रासाउंड कराएं। एक और टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है जो है पीएसए, प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन। दोस्तों कैंसर को रूल आउट करने के लिए पीएसए टेस्ट कराना बहुत ज़रूरी है। थर्ड टेस्ट जो कि इंपॉर्टेंट होता है वो है यूरोफ्लोमेट्री। यूरोफ्लोमेट्री का मतलब होता है कि आपकी यूरिन की धार किस तरह से गिर रही है उसकी स्टडी होती है, उससे भी प्रोस्टेट enlargement के बारे में पता चलता है। तो दोस्तों अब चर्चा करते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन के ऊपर और ये जानते हैं कि वो दो होम्योपैथिक मेडिसिन कौन सी हैं जो बहुत इफेक्टिव होती हैं प्रोस्टेट enlargement को ट्रीट करने के लिए। आ, दोस्तों बिफोर कि मैं उन मेडिसिन पे आऊँ, मैं एक आपसे बात करना चाहूँगा। दोस्तों ऑल्दो होम्योपैथिक मेडिसिन सेफ़ होती हैं, पर फिर भी मेरी ये सलाह रहेगी कि आप इनको यूज़ करने से पहले एक बारी अपने होम्योपैथिक डॉक्टर से ज़रूर सलाह करें और एक बारी अल्ट्रासाउंड करा के ये इंश्योर कर लें कि आपका प्रोस्टेट इनलार्ज है भी है कि नहीं। दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट मेडिसिन होम्योपैथी में और मैं कहूँगा about 90-95 percent of the cases जो होम्योपैथी से बहुत इफेक्टिवली ट्रीट होते हैं वो है सेबल सेरुलाटा। दोस्तों, मैंने बहुत सारे केसेस में यूज़ की है, बहुत सारे केसेस जहाँ पे पेशेंट्स को सर्जरी सजेस्ट की गई थी, वहाँ पर सेबल सेरुलाटा ने बहुत हेल्प किया है। दोस्तों, सेबल सेरुलाटा जहाँ पर इंडिकेटेड वो तकरीबन हर तरह के सिम्टम्स के लिए इंडिकेटेड होती है, प्रोस्टेट enlargement के तकरीबन सारे सिम्टम्स को कवर करती है, जैसे कि फ्रीक्वेंसी ऑफ यूरिनेशन, मतलब अगर आपको बार बार यूरिन आ रहा है, अर्जेंसी हो रही है, पेशाब रुक रुक के आ रहा है, ड्रिबलिंग हो रही है, तो दोस्तों तकरीबन हर तरह के सिम्टम्स को ये ट्रीट करती है। पर दोस्तों अगर आपका पेशाब कंप्लीटली रुक गया है तो वहाँ पर मैं आपको नहीं सजेस्ट करूँगा ये लें, आप इमीडिएटली अपने सर्जन से मिलिए। उन केसेस में सर्जरी बहुत ज़रूरी होती है या कैथेटराइजेशन बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड होती है। दोस्तों अब बात करते हैं कि सैबल सेरुलाटा को आप कैसे ले सकते हैं। दोस्तों सैबल सेरुलाटा मोस्ट इफेक्टिव होती है मदर टिंचर के अंदर। दोस्तों आपको बाज़ार से मदर टिंचर आप 30 एम एल ले सकते हैं, 30 एम एल की बॉटल ले सकते हैं मदर टिंचर की, और अबाउट 5 टू 7 ड्रॉप्स आप मॉर्निंग में आधी कटोरी पानी नॉर्मल वाटर के अंदर डाल के आप पी सकते हैं। दोस्तों उससे पहले 15 मिनट पहले कुछ नहीं खाना पीना और दवाई से 15 मिनट बाद में कुछ नहीं खाना पीना। इसी तरह आप शाम को एक सेकेंड डोज रिपीट कर सकते हैं, 5 टू 7 ड्रॉप्स आधी कटोरी पानी के अंदर डाल के आप ले सकते हैं। दोस्तों इस डोज को आप 1 मंथ के लिए कंटिन्यू कर सकते हैं और अगर आपको सिम्टम फिर भी परसिस्ट कर रहे हैं तो मेरी सलाह रहेगी कि आप अपने होम्योपैथिक डॉक्टर से एक बारी सलाह कर लीजिए। दोस्तों second most important medicine homeopathy में प्रोस्टेट enlargement यानी कि बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरट्रॉफी के लिए होती है कोनियम मैकुलेटम। दोस्तों कोनियम मैकुलेटम बहुत हेल्पफुल होती है ओल्ड मैन में जहां उनका प्रोस्टेट साइज बढ़ा हुआ है, और अगर आपको पेनफुल यूरिनेशन है तो वहां पर बहुत की इंडिकेशन है। दोस्तों फ्रीक्वेंसी एट नाइट, दिन में अर्जेंसी और फ्रीक्वेंसी, ये सारे सिम्टम्स कोनियम मैकुलेटम कवर करती है, ड्रिबलिंग ऑफ यूरिनेशन भी कवर करती है। तो दोस्तों अगर आपको सेबल सेरुलाटा से रिलीफ नहीं मिला तो आप कोनियम मैकुलेटम ले सकते हैं। दोस्तों कोनियम थर्टी सी आप बाजार से ले सकते हैं और उसको दिन में 2 बार यूज़ कर सकते हैं। 2 ड्रॉप सुबह आप आधी कटोरी पानी में 2 ड्रॉप डाल लीजिए, उसको सुबह ले लीजिए और 2 ड्रॉप शाम को ले लीजिए। दोस्तों ये आप एक महीने तक कंटिन्यू कर सकते हैं। दोस्तों ये थी चर्चा हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन। ये 2 टॉप मेडिसिन थी दोस्तों, और भी मेडिसिन हैं होम्योपैथी में, पर जैसे कि मैंने बोला ये 2 टॉप ग्रेड मेडिसिन हैं। अगर आपको कोई और क्वेरी हो तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं vikas@drhomeo.com पे, या आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं डॉक्टर होमियो डॉट कॉम पे। दोस्तों अगले वीडियो तक के लिए नमस्कार।